दोस्तों सो एक बार फिर हम लोग यहाँ पे आज बात करने वाले हैं एक बहुत ही नए कंसेप्ट की। ये रीसेंट क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो कि 2022 में आया है। ये क्वेश्चन है टीचिंग एप्टीट्यूड के अंदर जो टीचिंग सपोर्ट सिस्टम या टीचिंग एड्स आता है। इसमें आपने कई टेक्निक्स पढ़ी होंगी, जैसे माइंड मैप्स आपने पहले से पढ़ा होगा। इसके अलावा काफ़ी सारे दूसरे भी टेक्निक्स होती हैं, फिश बोल मेथड, ब्रेनस्टॉर्मिंग वगैरह, ये सब चीज़ें आपने पढ़ रखी होंगी। लेकिन लेटेस्ट पैटर्न की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं कुछ नए टर्म्स यहाँ दिखाई दे रहे हैं, जैसे Gamification, फ्लिप्ड क्लासरूम वगैरह वगैरह। इसके अलावा वर्चुअल रियलिटी। तो ये सब क्या चीज़ें होती हैं, जब हम लोग लेटेस्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की एनालिसिस करते हैं तो हमें समझ में आता है क्या क्या नए टर्म्स इंक्लूड किए गए हैं। तो आइए इस क्वेश्चन के माध्यम से इन नए टर्म्स को जल्दी से समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहला टर्म यहाँ पे दिया हुआ है Mind Map. Mind Map का दूसरा नाम कंसेप्ट मैप भी होता है। ये काफ़ी पहले से कंसेप्ट आ रहा है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर कई क्वेश्चंस आए हैं अभी रिसेंट ईयर्स में। तो Mind Map का मतलब आपको ऑलरेडी पता है कि जब आप किसी डेटा को याद रखने के लिए, मेमोराइज करने के लिए एक सिस्टमैटिक वे में अपने दिमाग में अरेंज करते हो, तो जनरली Mind Map को कुछ ऐसे बनाते हैं, कोई टॉपिक होता है और टॉपिक से जुड़े जितने पॉइंट होते हैं आप उसके चारों ओर लिख देते हैं, तो ये आपका Mind Map टाइप का बन जाता है। ठीक है, इसके अलावा ये नया टर्म आया है Gamification. Gamification का मतलब होता है किसी नॉर्मल लेक्चर को इंटरेस्टिंग गेम में बदल देना, उसे क्विज बना करके या क्वेश्चन आंसर सेशंस बना करके। तो इसे हम कहते हैं किसी बोरिंग लेक्चर का Gamification कर देना या उसे गेमीफाई कर देना। इसके अलावा है फ्लिप्ड क्लासरूम, ये भी नया ऐड हुआ है, इसको भी ध्यान से समझ लें। फ्लिप्ड क्लासरूम का मतलब है क्लासरूम में उल्टा हो जाना। क्या उल्टा हो जाना? जैसे फॉर एग्जांपल ट्रेडिशनली आपको पता है कि टीचर जो है वो लर्नर्स को पढ़ाता है तब जाके लर्नर्स को समझ में आता है। लेकिन मान लो अगर हम इसको उल्टा करें, उल्टा प्रोसेस दोहराएं, क्या करना है हमें? अगर मान लो किसी क्लासरूम में लर्नर पहले पढ़ाई करके आए जो टीचर पढ़ाने वाला है और उसके बाद टीचर से जा करके समझे, तो इसे हम कहेंगे फ्लिप्ड क्लासरूम। इसका मतलब टीचर के लेक्चर देने से पहले, टीचर के पढ़ाने से पहले लर्नर खुद उस लेसन को पढ़ रहा है, इससे पहले कि टीचर उस लेसन को डिस्क्राइब करे। और फाइनली हमारा आ जाता है आईसीटी बेस्ड टीचिंग मेथड, यानी कि जब टेक्नोलॉजी यूज होती है किसी टीचिंग मेथड में तो वो आईसीटी बेस्ड टीचिंग मेथड होता है। तो कुछ भी हो सकता है इसमें, कंप्यूटर का प्रयोग हो सकता है, इसमें प्रोजेक्टर का प्रयोग हो सकता है, ऑडियो विजुअल्स का प्रयोग हो सकता है, कुछ भी चीज़ें आ सकती हैं। तो आइए, इतना हमें पता चल गया जिसमें हमें दो नए टर्म्स पता चले, Gamification और फ्लिप्ड क्लासरूम। आइए अब मिलाते हैं किसका क्या होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे जो Gamification है ये सीधा सीधा हो जाएगा लर्निंग थ्रू यूजिंग क्विजेस। जब हम क्विज का यूज़ करते हैं, लेक्चर की जगह हम क्विज से इंटरेस्टिंग बना देते हैं अपनी क्लास को, तो ये गेमीफाई करना उस क्लास को कहलाता है। उसके बाद फ्लिप्ड क्लासरूम, जैसे हमने बात करी कि लर्नर टीचर के पढ़ाने से पहले पहले से ही वो तैयार होकर के आए और टीचर इससे पहले कि टीचर डिस्क्राइब करे वो पहले ही अगर लर्नर लेसन को एक्सप्लोर कर ले तो ये फ्लिप्ड क्लासरूम है। इसके बाद आईसीटी बेस्ड टीचिंग जो है ये वर्चुअल रियलिटी का एग्जाम्पल हो जाएगा। अब होता क्या है ये वर्चुअल रियलिटी, तो इसको आप समझ लें, इसको शॉर्ट में आप वीआर भी कहते हैं। गेमिंग वगैरह जो है आजकल काफ़ी वीआर हेडसेट्स आ रहे हैं जिसको पहन करके लोग गेम खेल रहे हैं। आपने मॉल वगैरह में देखा होगा बच्चे कुछ ऐसे आँखों पे ऐसे हेडसेट सा लगा लेते हैं और उसके बाद वो उस अंदर दुनिया में चले जाते हैं, बहुत इमर्सिव एक्सपीरियंस होता है। तो अगर इस तकनीक का प्रयोग यानी आँखों पे कोई एक बड़ी सी डिवाइस लगा के एकदम हम अंदर ही चले जाएं उसके, तो जाहिर सी बात है अगर इस प्रकार से टीचिंग करेंगे और लर्निंग होगी तो ज़्यादा इमर्सिव होगी, ज़्यादा इंगेजिंग होगी। तो इसका भी प्रयोग लर्निंग के लिए किया जा सकता है। कुछ मॉडल समझाने हैं, कुछ मान लीजिए बायोलॉजी की क्लास है और कुछ संरचनाएं दिखानी है, तो उसमें वर्चुअल रियलिटी का काफ़ी अच्छा प्रयोग किया जा सकता है। और फाइनली आता है माइंड मैप्स। माइंड मैप्स को यहाँ कनेक्ट किया गया है इससे use of self learning tools. तो Mind Map जो है ये एक सेल्फ लर्निंग टूल होता है, यानी कि ये जो Mind Map की हमने बात करी, एक टॉपिक के अलग-अलग पॉइंट्स हमने चारों ओर बना दिए, ये कोई लर्नर अपने खुद की लर्निंग के लिए, अपने खुद के किसी कंसेप्ट को मेमोराइज करने के लिए इस टूल का प्रयोग करता है। तो I hope ये चार पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। इसके बाद हम लोग एक अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। ये अगला क्वेश्चन भी ये आप देख सकते हैं जो अभी लेटेस्ट क्वेश्चंस आए हैं हमारे 2022 वाले, उससे ही आया है। तो आइए इसको देखते हैं क्या होना चाहिए इसका आंसर। ओके, तो यहाँ पूछ रहा है which of the following is a graphical tool for organising and representing knowledge. यदि आपके पास कोई नॉलेज है, कोई ज्ञान है और आपको उसको ऑर्गेनाइज करना है, मतलब सिस्टम से अपने दिमाग में रखना है, एकदम बढ़िया से उसको रिप्रेजेंट करके, तो ऐसा कौन सा ग्राफिकल टूल आप यूज करेंगे यहाँ पे ऐसा काम करने के लिए। ग्राफिकल मतलब क्या, इमेज बना करके, कुछ ग्राफिक्स बना करके आप जब किसी नॉलेज को अपने दिमाग में ऑर्गेनाइज या रिप्रेजेंट करते हैं तो वो क्या होता है। Concept map, lesson plan, summary या डायग्राम। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया Mind Map या कंसेप्ट मैप एक ही चीज़ें होती हैं। तो I hope ये भी आपकी क्लियर हो गई इस वीडियो से। पहले आपने केवल Mind Map ही पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ आज से आपको पता चल गया होगा कि ये Mind Map भी आप कह सकते हो और इसे कंसेप्ट मैप भी आप कह सकते हो। ये जितने भी टीचिंग सपोर्टिंग सिस्टम के अंदर ये मेथड्स ऑफ लर्निंग है, इसमें Mind Map जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये काफ़ी बार रिपीट हुआ है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को फ्री में प्राप्त करने के लिए और टेस्ट के फॉर्म में बिल्कुल जैसे एनटीए के स्क्रीन पे आपके क्वेश्चंस आते हैं वैसे लगाने के लिए हमारा ये टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज्वाइन करें, Kumar Bharat ntanetpaper1। यहाँ पे आपको फ्री नोट्स मिलते हैं और इसी तरीके से मॉक टेस्ट की सुविधा भी मिलती है बिल्कुल एनटीए वाले पैटर्न में, और ये सब बिल्कुल निःशुल्क है, फ्री है, जो कि इस समय आपको और कहीं नहीं मिल रही है। तो टेलीग्राम पे सर्च करें Kumar Bharat और इसे आज ही ज्वाइन करें। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय और टेक केयर।